Please subscribe, like and share to make me happy.
बचाओ!
क्या हुआ?
तेंदुए भैया का बच्चा दरख्त से गिर गया है और उसे गहरी चोट आई है।
उफ़ो, बहुत बुरा हुआ है। पीछे हटो, पीछे हटो, मैं देखता हूँ। ये तो बहुत घायल हो गया है और जख्म भी बहुत गहरा है।
मेरा पापा, मेरा पापा, प्लीज़ मेरे पापा को बुला लीजिए, मुझे बहुत दर्द हो रहा है।
हाँ हाँ बच्चे, तुम घबराओ नहीं, तुम्हारा पापा आने वाला ही होगा। हम सब हैं ना तुम्हारे पास, तुम्हें कुछ नहीं होगा। किसी को भेजा है क्या इसके पापा को बुलाने?
जी जी भालू भैया, कौवा अंकल जानता है कि तेंदुआ इस वक्त कहाँ होता है। वो गया है संदेश लेकर।
खून बहुत बह रहा है, इसका कोई उपाय करना होगा। जख्म बहुत गहरा है, खून नहीं रुक रहा। जंगल के उस पार पहाड़ों की तरफ एक पेड़ है हरमल का। मुझे इस पेड़ के कुछ पत्ते चाहिए होंगे, लेकिन समय बहुत कम है। किसी जानवर या परिंदे को पता है उस पेड़ के बारे में? जी जी भालू भैया, मेरे दोस्त खरगोश को पता है। जब पिछले साल इसकी मम्मा को चोट आई थी तो वो अपने पापा के साथ गया था इस पेड़ के पत्ते लेने। समय बहुत कम है, अगर सूरज ढलने से पहले वो पत्ते नहीं पहुंचे तो शायद हम बचा ना सकेंगे इस तेंदुए के बच्चे को।
और उल्लू जल्दी से खरगोश की तरफ चल देता है।
खरगोश भैया, समय बहुत कम है, किसी बच्चे के चोट लग गई है और भालू भैया ने भेजा है। आप जल्दी से हरमल के पेड़ के पत्ते लाओ, वरना वो बच्चा मर जाएगा।
तुम घबराओ नहीं, मैं अभी जाता हूँ। मेरी रफ्तार बहुत तेज़ है, आप फिक्र ना करें। मैं यूं गया और यूं आया। और खरगोश हरमल के पेड़ के पत्ते लेने चला जाता है। वो बहुत तेज़ रफ्तारी से दौड़ता हुआ जल्द ही जंगल के उस पार पहुंच जाता है। कहाँ है, कहाँ है? हाँ, पहाड़ के उस पार। मिल गया, मिल गया, मैंने कर लिया। अब मैं उस बच्चे को बचा सकूंगा। और वो हरमल के पेड़ से कुछ पत्ते लेकर जल्दी से वापस हो लेता है। वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था कि अचानक आगे से एक खौफनाक तेंदुए ने आकर उसका रास्ता रोक लिया।
बहुत जल्दी है शरारती खरगोश, बहुत दिन हो गए नरम नरम गोश्त खाए हुए।
देखिए, मैं कभी भी अकेला इस तरफ को नहीं आया। मुझे पता है ये इलाका मेरे लिए कितना ख़तरनाक है, लेकिन आज मैं बहुत मजबूरी में इधर आया था।
मेरे दोस्त उल्लू ने मुझे भेजा है हरमल के पेड़ के पत्ते लेने। जंगल की दूसरी तरफ किसी बच्चे को चोट लग गई है, इसका खून नहीं रुक रहा और उल्लू भैया ने मुझे कहा कि समय बहुत कम है, तुम्हारी रफ्तार ज़्यादा है, तुम जल्दी आ जाओगे। मुझसे रहा नहीं गया और मैं इधर आ गया। देखिए मेरा सांस कैसे फूला हुआ है दौड़ दौड़ कर। आप मुझ पर रहम कीजिए, मुझे खा जाने से मेरी तो जान चली जाएगी, लेकिन साथ ही वो बच्चा भी मर जाएगा।
बड़ा आया तू डॉक्टर कहीं का, मुझे ज़्यादा बातें न सुना, बहुत होशियार हो तुम। ऐसी बातों में अगर आ जाऊं तो रोज़ शाम को भूखा ही सोऊं मैं।
और तेंदुआ झट से छलांग लगाकर खरगोश को मारकर खा जाता है।
क्या बना कौवे अंकल? मैंने सारा जंगल देखा है, मुझे कहीं नहीं मिला इसका पापा। वो शायद कहीं ज़्यादा ही दूर निकल गया है।
मुझे बहुत दर्द हो रहा है। मेरे पापा मेरे पापा, तुम कहाँ हो? जल्दी आ जाओ।
बहुत तकलीफ़ है बेचारे को, मुझसे तो देखा नहीं जा रहा।
मैं बहुत देर से तुम्हें ढूंढ रहा हूँ, जल्दी अपने घर चलो।
क्या बात है, सब अच्छा तो है ना?
हाँ हाँ, तुम बस जल्दी से अपने घर की तरफ चलो।
और तेंदुआ जल्दी से दौड़ता हुआ अपने घर की तरफ आ जाता है।
क्या माजरा है, ये सारे पक्षी और जानवर यहाँ क्यों इकट्ठे हैं? आखिर हो क्या रहा है यहाँ? पीछे हटो, पीछे हटो, मुझे देखने दो, क्या बात है।
तुम्हारे बच्चे के गहरी चोट लग गई, खून बहुत ज़्यादा बह गया है। उल्लू गया था खरगोश के पास, इसकी रफ्तार हम सबसे ज़्यादा है, समय बहुत कम है। पता नहीं काफ़ी समय हो गया, वो अभी तक आया नहीं।
पापा, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मुझे बचा लीजिए।
ये सब बातें सुनकर तेंदुआ फूट फूट कर रोने लग जाता है। वो किस मुंह से अपने बेटे को बताता कि इसने इस खरगोश को मारकर खा लिया है जो इसकी ज़िंदगी बचाने के लिए गया था। इसका दिल फट गया था अपने बच्चे की चोट देखकर और उसे इतने दर्द में देखकर।
मेरे बच्चे, मैं जल्दी से आया, तुम घबराओ नहीं।
और वो हरमल के पेड़ की तरफ दौड़ता है। अभी चंद कदम ही वो गया था कि उसका बच्चा मर जाता है।
अब आप वापस आ जाएं, कोई फ़ायदा नहीं, बच्चा मर गया है।
ये सुनकर तेंदुआ फूट फूट कर रोने लग जाता है।